हेलो, गुड मॉर्निंग, कैसे हैं आप सभी? और आज के मॉर्निंग की स्टार्टिंग जो की है वो मैंने चाय से की है। सुबह के बजे हुए हैं छः और मैं बना रही हूँ यहाँ पर चाय। काफ़ी दिनों बाद आज मैंने चाय बनाई है क्योंकि दीदी हो रही है बीमार, तो चाय बनानी मुझे पड़ती है अभी। अदरवाइज़ मैं थोड़ा लेट उठती हूँ। सर्दी के मौसम में बेटी के साथ सोई रहती हूँ क्योंकि कोई काम सुबह सुबह का इतना होता नहीं है, लेकिन अभी वो बीमार है तो पशुओं को चारा वगैरह मुझे ही डालना पड़ रहा है। तो मैं चाय बना रही हूँ यहाँ पर। जब दूध निकल जाता है उसके बाद चाय बनाती हूँ, फिर लंच वगैरह बच्चों का रेडी करना होता है, उसके बाद घर का साफ़ सफाई करना होता है। तो आज आपके साथ शेयर करती जाऊँगी जो भी मैं आप कर करूँगी। तो यहाँ पर सबसे पहले चाय बन चुकी थी और सभी चाय पी लेते हैं, बच्चों को दूध वगैरह दे देती हूँ, उसके बाद अपना रूटीन स्टार्ट करती हूँ। तो दोस्तों मैंने बच्चों को दूध वगैरह दे दिया था, बच्चे अभी उठने ही वाले थे, अभी वो नहाएंगे, नहाने की तैयारी करेंगे। चूल्हे में आग जला दी थी, एक राड लगा दी थी, तो बच्चे नहा लेंगे। पशुओं को चारा वगैरह सब कुछ डाल दिया था, दूध वगैरह सब कुछ निकल चुका है। पशुओं को बस जो झाड़ू वगैरह है वो लगानी है उस साइड में, और पशुओं को जो नहलाया जाएगा वो लेट नहलाया जाएगा। तो यहाँ पर मैं फटाफट से सारे आंगन में, दोनों आंगन है उनमें झाड़ू निकाल लेती हूँ। अंदर का बाद में करती हूँ, बच्चे स्कूल चले जाने के बाद झाड़ू निकाल लेती हूँ बाहर की, क्योंकि अभी सुबह सुबह कोई काम है नहीं। उठ जाती हूँ तो ये भी काम साथ साथ निपटे लेती हूँ, अदरवाइज़ मैं थोड़ा लेट उठती हूँ तो फिर लेट ही काम स्टार्ट होता है। तो ये कर लेती हूँ, उसके बाद मैं लगा दूँगी मशीन। ताज़ी पानी आ जाता है, पानी भरना, मशीन लगाना, ये काम सुबह सुबह ही निपट जाते हैं। चूल्हे में आग भी जला दी थी और इसके ऊपर हमने बाट बनाई थी तो ये भी बन चुकी है। और जो गर्म पानी है वो भी रख दूँगी। साढ़े छः बजे का टाइम हो रहा है, ज़्यादा टाइम नहीं हुआ है। बच्चे स्कूल जाएंगे पौने आठ बजे के करीबन। तो एक जो ये होती है देगची बोलते हैं यहाँ पर, इसको भरकर मैं अंगीठी के ऊपर रख दूँगी तो वो भी गर्म हो जाएगी। और एक बाल्टी राड लगा देंगे तो उसमें साथ साथ सारे बच्चे नहा लेंगे। तो क्योंकि चूल्हे के ऊपर ही ज़्यादा पानी गर्म किया जाता है हमारे यहाँ पर, मतलब गीजर वगैरह की सुविधा नहीं है। तो बस साथ साथ पानी आ गया था तो मैंने मशीन भी लगा दी थी। और ये इतने सारे कपड़े हैं आप देख सकते हैं। तो यहाँ पर ये कुछ बर्तन रखे हुए थे जो जूठे हुए थे, साइड में रख दिए हैं, बाद में वॉश करूँगी। चाय वगैरह के भी बर्तन हो गए हैं तो उन्हें एक साथ ही वॉश करूँगी। पानी आ गया था तो टाइल पर पानी दिखाई दे रहा होगा क्योंकि मैंने सारा पानी वगैरह भर लिया है। और अभी झाड़ू निकालूंगी, उस टाइम तक एक चक्कर कपड़ों का धुल जाएगा तो फिर कपड़े भी निकाल दूँगी साथ साथ। मैं यही करती हूँ, जब मशीन लगा लेती हूँ तो बीच में अपना और भी काम निपटा लेती हूँ। जो कूड़ा वगैरह होता है वो कूड़े के अंदर डाल कर आ जाना या बाहर की झाड़ू निकाल लेना, इतना सारा काम, पानी वगैरह भर लेना, ये काम कर लेती हूँ। तब तक मेरे कपड़े वॉश हो जाते हैं। लास्ट में सारे कपड़े धुल जाते हैं तब मैं ऊपर डाल कर आ जाती हूँ उनको। कुछ कपड़े नीचे डालती हूँ, ज़्यादातर कपड़े मैं ऊपर ही डाल के आती हूँ क्योंकि धूप अच्छी आती है ऊपर, तो वहाँ पर अच्छे से कपड़े सूख जाते हैं, क्योंकि सर्दी के मौसम में कपड़े आराम से नहीं सूख पाते। कई बार मौसम बहुत ज़्यादा मतलब ओस भरा है, धुंध भरा रहता है तो कपड़े बहुत जल्दी नहीं सूखते, शाम तक सूखते हैं जाकर। तीन सवा तीन बजे बाद में फिर से ओस पड़ना स्टार्ट हो जाती है तो फिर उतार कर लेकर आने पड़ते हैं। तो यहाँ पर मेरे एक चक्कर वो सो चुका था तो मैं वो निकाल लेती हूँ और एक चक्कर को मैं सुखाने वाले में डाल देती हूँ और दूसरे चक्कर को यहाँ पर धोने के लिए डाल जाऊँगी। तब तक मैं कूड़ा वगैरह डाल कर आ जाऊँगी और सब्ज़ी वगैरह की तैयारी करूँगी, बच्चों के लंच वगैरह की तैयारी करूँगी। तो ऐसे ही मेरा काम रहता है सुबह से। और आज की इस व्लॉग में मैं आपके साथ पूरे दिन का रूटीन शेयर करूँगी। कई बार दोपहर तक का रूटीन शेयर करती हूँ, लेकिन आज मैं पूरा व्लॉग इवनिंग तक का स्टार्ट शूट करूँगी। ज़्यादा मतलब छोटा व्लॉग नहीं होगा, मीडियम आकार का रहेगा, नाइट तक का नहीं करूँगी। अगर नाइट तक का करूँगी तो काफ़ी बड़ा हो जाएगा। तो बने रहना वीडियो में, और अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक वीडियो को शेयर करना ताकि और लोग भी मेरी वीडियो को एंजॉय कर सकें। तो आप सभी से पूछना चाहती हूँ, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा आप किस तरह की वीडियो देखना चाहते हैं, मोटिवेशनल वीडियो या कुछ अलग वीडियो देखना चाहते हैं तो वो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बता दीजिए। तो मैं उसी तरह की वीडियो आपके लिए आपके लिए लेकर आऊँगी ज़रूर। तो ये कपड़े वगैरह निचोड़ने के बाद मैं अंदर जाती हूँ और बेटी को देखती हूँ, क्योंकि अभी तक वो सो रही थी, अभी उठी नहीं थी और वो अभी उठ गई होगी, क्योंकि एक बार मैं उसको देख कर आती हूँ, थोड़ा सा लाड़ प्यार करके आती हूँ उसका, और फिर अपने काम में फिर से लग जाऊँगी। तो चलते हैं अंदर की तरफ। तो यहाँ पर मैं जैसे ही अंदर आई तो आप देख सकते हैं ये मस्ती कर रही थी फ़ोन के साथ, फ़ोन देख रही थी। और आप देख सकते हैं दीदी ने जब इसे फ़ोन छीन लिया तो ये मतलब इसको छुपाने की कोशिश कर रही थी। और इसने हाथ में जो ले रखा है वो शायद जो इसके दादाजी कल इसके लिए मतलब लॉलीपॉप लेकर आए थे, ये लॉलीपॉप की काफ़ी ज़्यादा शौकीन है। तो आज जो दीदी थी वो छुट्टी के ऊपर थी, उसने छुट्टी कर रखी थी क्योंकि इसको फीवर हो रहा था और डॉक्टर के जाएगी। तो यहाँ पर मैं अभी बच्चे स्कूल के लिए निकल गए थे और बेटी भी उठ गई थी, तो हस्बैंड भी को मैंने उठा दिया था, वो अपना मतलब बाहर जाकर रेडी वगैरह होंगे, फ्रेश वगैरह होंगे, का, काफ़ी सारे काम करेंगे। साढ़े आठ बजे के करीबन वो निकल जाएंगे। तो अभी जो टाइम हो रहा है वो पौने आठ, आठ बजे के करीबन का था। तो मैं यहाँ सबसे पहले बिस्तर वगैरह को तह लगा लेती हूँ, थोड़ा सा आज डस्टिंग भी कर देती हूँ। डस्टिंग वैसे रेगुलर होती है, थोड़ी सी डीप क्लीनिंग जो होती है वो कर देती हूँ, क्योंकि जो स्लैब वगैरह है उन पर काफ़ी ज़्यादा डस्ट हो रहा है। शादी के चक्कर में कुछ भी नहीं कर पाते थे, फटाफट से काम निपटाते थे, सिंपली रोज़ डस्टिंग होती है वो ही कर पाते थे। डीप क्लीनिंग हुए कर के काफ़ी दिन हो गए, एक दिन प्रॉपर वीडियो भी बनानी है डीप क्लीनिंग के ऊपर, क्योंकि काफ़ी दिन हो गए हैं डीप क्लीनिंग की हुए, टाइम नहीं मिल पा रहा है, क्योंकि अभी शादी का झंझट है, रोज़ इधर उधर मतलब रोज़ चक्कर कटते ही रहते हैं। बस अभी जस्ट फ्री हुए हैं तो अभी इस काम में भी जुटना है, बक्से वगैरह भी साफ़ करने हैं, बेड वगैरह को भी चेक करना है, सब कुछ बिखरा हुआ पड़ा है। तो ये सब चीज़ें चेक करेंगे और उसके बाद बस एक प्रॉपर रूटीन में आएँगे और आपके साथ वीडियो शेयर करते जाएँगे। तो यहाँ पर सारे बिस्तर वगैरह तय करने के बाद मैं टीवी ट्रॉली पर आ गई थी क्योंकि बच्चों की ड्रोर भी साफ़ किए हुए काफ़ी दिन हो गए थे और बच्चे भी फुल मस्ती में थे, कभी छुट्टी पर थे शादी में, ऐसे ही मतलब उनका कोई टाइम टेबल नहीं था। उन्होंने बुक्स वगैरह को इधर उधर फेंक रखा था, जो टॉयज वगैरह थे उनको भी इधर उधर, कोई भी प्रॉपर उनका टाइम नहीं था और कोई भी प्रॉपर जगह से कोई भी चीज़ वगैरह नहीं रखते थे। तो आज मैंने मतलब थोड़ा सा टाइम निकाला और सोचा कि इसको भी पाँच से दस मिनट दे दूँ, उसको भी साफ़ कर देती हूँ, क्योंकि बच्चों ने जो बुक्स के पेपर वगैरह फाड़ कर इस तरह से डाल रखे थे, इसी के अंदर कलर वगैरह को किसी डब्बे के अंदर नहीं डाल रखा था, ऐसे ही बखेर रखा था। तो सारी चीज़ें जो एक्स्ट्रा थी वो मैं निकाल दी और जो चाहने की थी वो मैं रख देती हूँ। और बहुत सारे टॉयज़ थे जो टूटे हुए थे, जो यूज के नहीं थे, केवल मैंने यूज आने वाले टॉयज़ को रखा है जिनसे बच्चे खेलते हैं बस। जो एक्स्ट्रा थे वो मैंने सारे निकाल कर रख दिए हैं साइड में, उनको डाल दूँगी डस्टबिन में। तो बस आप देख सकते हैं ये ड्रोर मैंने बिल्कुल साफ़ कर दी है। पाँच से दस मिनट लगे लेकिन ड्रोर बिल्कुल साफ़ हो गई थी। और उसके बाद बस फिर एक बार सारी चादर वगैरह को अच्छे से झड़काने के बाद इनको लगा देती हूँ। आज चादर वगैरह कोई भी वॉश नहीं होगी क्योंकि कल मैंने सारी चादर वगैरह वॉश कर दी थी। वीक में वन टाइम हो जाती है या कभी कभी टू टाइम भी हो जाती है, वो बच्चों पर डिपेंड होता है। कई बार बच्चे क्या होते हैं, खाना खाते वक्त कुछ चीज़ें गिरा देते हैं तो मतलब मेसी तो हो जाती ही है। तो ऐसे नहीं है, हमारे घर में कपड़े वगैरह तो बहुत सारे होते हैं जो वॉश करने होते हैं। तो रोज़ मशीन लगती है, एक दिन भी नहीं छूटती, और जिस दिन मशीन नहीं लगाती उस दिन नेक्स्ट डे काफ़ी सारे कपड़े हो जाते हैं, बहुत सारे। उसके बाद जो भी मैं स्लैब वगैरह थी, जो भी फ़ोटोज़ वगैरह रखे थे, कोलाज वगैरह रखे थे, उनको सभी को मैं यहाँ पर देख सकते हैं साफ़ कर रही हूँ, क्योंकि ये कि काफ़ी दिन हो गए थे और इसके ऊपर इतना सारा डस्ट आ जाता है। और आज जो बच्चों के कपड़े भी थे इधर उधर हो रहे थे, सभी को मैंने अच्छे से तह लगा दिया है। तो बस ऐसे ही होता है मेरा ये काम। कुछ चीज़ें रखी हुई थी यहाँ पर मेरी मेकअप की, बहुत सारा मेकअप मैंने ऊपर रखवा दिया था, लेकिन वो भी अभी साफ़ नहीं हुआ है और उन्हें भी मुझे मतलब लगाना है ड्रो ड्रेसिंग वगैरह में। कुछ भी नहीं किया है, डब्बों में लगा लगा के रखना है, क्योंकि मेकअप हम इधर उधर फेंक देते हैं तो वो ख़राब चला जाता है। तो कुछ चीज़ें थी उनको मैंने एक पॉलीथीन के अंदर डालकर रख दिया है, क्योंकि ऊपर जाऊँगी तब लेकर जाऊँगी। इनका कोई यूज होता नहीं है, फंक्शन पार्टी में यूज करते हैं। रेगुलर मेकअप में बहुत ही कम चीज़ें यूज करती हूँ, बहुत सारा मैं मतलब चीज़ें यूज नहीं करती हूँ। जो दो तीन चीज़ें यूज करती हूँ उनको मैंने साइड में रख लेती हूँ, बस वही यूज करती हूँ। ऊपर जाना भी मेरा बहुत कम होता है, तो मतलब पंद्रह बीस दिन में जाकर क्लीनिंग होती है वहाँ पर, डीप क्लीनिंग वहाँ पर भी जाए हुए काफ़ी दिन हो गए हैं, तो उसको भी अभी बस फुर्सत मिल गई है तो उसको भी एक दिन साफ़ करके आऊँगी और जब अपना मेकअप वगैरह अच्छे से लगाऊँगी। तो यहाँ पर मैंने सभी चीज़ों को साफ़ कर दिया था, उसके बाद मैं लगा रही हूँ चद्दर, तो इनको भी अच्छे से झड़का कर लगा देती हूँ।
तो अब आ गई थी मैं दीदी वाले रूम में, यहाँ पर भी ब्लैंकेट वगैरह जो तह लगाने थी वो लगा लेती हूँ। उसके बाद इसकी भी एक बार अच्छे से डस्टिंग वगैरह कर देती हूँ और कॉलिन से कर देती हूँ क्योंकि शीशे के ऊपर बच्चे जब बाल वगैरह बहाते हैं तो मतलब छींटे लग जाते हैं पानी के, जो कि काफ़ी ज़्यादा मतलब धुंधला धुंधला हो जाता है शीशा। तो शीशे को मैं हमेशा ही मिरर जो होता है ड्रेसिंग का, इसको मैं हमेशा ही कोलिन से साफ़ करती हूँ ताकि अच्छे से साफ़ हो जाए, इसमें धुंधला ना दिखाई दे। तो ये भी हो चुका है मेरा रूम। चल, चलते हैं अब फटाफट से झाड़ू निकाल देते हैं। बाहर की झाड़ू मैंने पहले ही निकाल दी थी, अंदर अंदर की बची हुई थी। और झाड़ू निकालने के बाद फटाफट से सारे घर में पोछा लगाना है, उसके बाद बर्तन वगैरह वॉश करने हैं। तो यही होता है मेरे दोपहर तक का रूटीन। फिर पशुओं का वहाँ पर जाकर टाइल्स वगैरह को धोना, धोकर वहाँ पर पोछा लगाना। तो बारह बज जाते हैं मतलब आफ्टरनून तक के काम के। फिर नहाना धोना, बेटी को नहलाना, ये सब काम होते हैं मेरे। तो यहाँ पर मैं आ गई थी झाड़ू निकालने के लिए और कमरे में बिल्कुल भी जगह नहीं है, रूम इतने छोटे छोटे हैं, मतलब स्पेस कम बची हुई है क्योंकि एक तो रूम छोटे हैं और एक सामान ज़्यादा है, ये कह सकते हैं सामान ज़्यादा है जिसकी वजह से इसमें स्पेस काफ़ी कम बची हुई है। तो यहाँ पर मैं झाड़ू निकाल लेती हूँ और नीचे झुक झुक कर झाड़ू निकालनी पड़ती है क्योंकि काफ़ी ज़्यादा मतलब स्पेस यहाँ पर बहुत ही कम है। तो झाड़ू निकालने के बाद चलते हैं बाहर की तरफ और बाहर भी फटाफट से निकाल लेते हैं झाड़ू। तो आज मैं जो पोछा लगाऊंगी वो वाइपर से ही लगाने वाली हूँ क्योंकि काफ़ी दिन हो गए थे बेड वगैरह के नीचे काफ़ी सारा डस्ट वगैरह रह जाता है। चाहे आप कितने भी नीचे झुक कर लगा ले फिर भी पूरे बेड के नीचे हाथ नहीं पहुँच पाता। तो वीक में दो से तीन बार मैं वाइपर से भी पोछा लगा लेती हूँ। तो बस फटाफट से अंदर का तीनों रूम का पोछा हो चुका था और अब आ गई थी मैं हॉल के अंदर। तो हॉल में भी स्पेस काफ़ी कम बची हुई है क्योंकि एक इसमें दीवान डला हुआ है, एक चारपाई और दो सोफ़े, तो थोड़ी ही स्पेस बचती है इसमें। मतलब सामान ज़्यादा है, सारे रूम ही भरे हुए हैं तो स्पेस काफ़ी कम है। बस बाहर है आंगन जो बिल्कुल खुला है और काफ़ी सारी स्पेस आपको देखने को मिलती है वहाँ पर। अंदर तो बहुत ही कम स्पेस बच जाती है। तो यहाँ पर पोछा लगाने में दिक्कत काफ़ी ज़्यादा आती है, बैठकर बिल्कुल झुक झुक कर पोछा लगाना पड़ता है क्योंकि बिना झुके चारपाई वगैरह काफ़ी नीचे होती है तो बिना झुके पोछा बिल्कुल भी नहीं लग पाता। वाइपर से तो फिर भी हो जाता है, लेकिन जिस दिन मैं हाथ से पोछा लगाती हूँ उस दिन काफ़ी दिक्कत भी आती है। लेकिन ये सब कुछ करना पड़ता है, अब सब कुछ हैबिट हो चुकी है। जहाँ पर रहते हैं वहीं का मतलब हम भेस सीख लेते हैं। तो अभी जो टाइम हो गया है वो हो गया है साढ़े बारह बजे और अब जाके काम ख़त्म हुआ है। तो अभी दीदी गई है डॉक्टर के और मैं भी सोने का मन कर रहा था, लेकिन बेटी सुन रही है सॉन्ग, ये नहीं सो रही है, ये सो जाएगी तो उसके बाद मैं भी सोऊंगी। और पापा गए हैं आज कैंटीन में तो सामान लेने के लिए, तो ये रेस्ट करेगी तभी मैं सोऊंगी। और इन्होंने चला ली हैं गाने, तो इसी वजह से मैं वॉइस ओवर कर रही हूँ, अदरवाइज़ मैं क्योंकि ये सॉन्ग चला रखी थी इस पर कॉपीराइट क्लेम आ जाता, जिसकी वजह से मुझे वॉइस बंद करनी पड़ी और बाद में वॉइस ओवर करनी पड़ी।
तो हेलो गुड इवनिंग। अभी टाइम जो हो गया है वो सवा तीन बजे का हो गया है और पशुओं के चारे का टाइम हो गया है। साढ़े बारह बजे तक मेरा आफ्टरनून रूटीन था, उसके बाद मैं सो गई थी, थोड़ा रेस्ट किया था। अभी बच्चे स्कूल से नहीं आए हैं, मेरा बेटा स्कूल से आ चुका था, वो मतलब दो बजे के करीबन आ जाता है और जो बहन के बच्चे हैं वो साढ़े तीन बजे आते हैं स्कूल से। दीदी डॉक्टर के गई हुई है, वो अभी तक नहीं आई है और यहाँ पर पशुओं के चारे का टाइम हो गया था सवा तीन बजे। तो यहाँ पर पशु भी खड़े हो चुके थे चारे के लिए। तो सबसे पहले मैं इनको डाल देती हूँ भूसा। जो सूखा भूसा होता है वो अंदर कमरे में है, आपको मैंने कई बार दिखाया भी है, तो वो डाल देती हूँ दोनों के। और फिर बाद में जो भी इनका दलिया वगैरह होता है, बिनोले वगैरह जो बनाए जाते हैं अंगीठी के ऊपर, उनको मैं इसके खल वगैरह ये सब कुछ मिक्स करके इनको डाल देती हूँ। और बस फिर ये जब तक खाएंगे तब तक मैं चाय वगैरह बनाऊँगी, पीऊँगी। उसके बाद फिर इनको हरा चारा वगैरह डालेंगे, फिर खेत में चारा लेने के लिए जाऊंगी। तो इवनिंग में भी बहुत सारे काम हो जाते हैं। ये करने के बाद मैं इनका गोबर भी साथ साथ डाल कर रख देती हूँ, बाद में कूड़ी के अंदर डाल के आऊँगी, ईंधन लेके आऊँगी। तो इवनिंग में भी मेरे बहुत सारे काम हो जाते हैं। तो पाँच बजे तक काम चलता रहता है, फिर खाने वगैरह का टाइम हो जाता है रात को। तो गाँव में बहुत सारे काम होते हैं, Villagelife होती है वो बहुत ज़्यादा हार्ड होती है, लेकिन मुझे अब हैबिट हो गई है, सब कुछ हंसते हंसते कर लेते हैं। दोपहर में ढाई से तीन घंटे आराम करने के लिए मिल जाते हैं। अगर आप काम को बिल्कुल पेशेंस अच्छे से करते हैं, मतलब खुशी खुशी करते हैं, उस काम को करने में मतलब ज़ोर नहीं आता। और जिस काम को आप बेमन से करते हैं, मतलब करना तो होता ही है काम, जब बेमन से करें या करें ना करें, बरोबर बात होती है। तो यहाँ पर मैंने इनको डाल दिया था जो मैंने बना रखा था दलिया वगैरह जो भी बनाया था, सुबह बनाते हैं। अभी इनका दोबारा से बनेगा वो सुबह डाल लेंगे, तो ऐसे ही बनता है इनका। तो ये काम निपटा दिया है और अब चलते हैं अंदर की तरफ। गोबर वगैरह डालने के बाद अंदर चाय वगैरह बनाएंगे। हे गाइस, गुड इवनिंग, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ अच्छे ही होंगे। और अभी जस्ट टाइम हो चुका है सवा तीन बजे का। पशुओं को चारा डाल दिया है और अभी आई हूँ किचन में। चाय तो नहीं बनाऊंगी, बेटी कर रही है ब्रेड के लिए, क्योंकि पापा जी गए थे कैंटीन में तो सामान लेकर आए थे, उसमें सॉस का ये दिख गया उसको, तो अभी कह रही है ब्रेड खानी है, पापा जी घर पर है नहीं तो ब्रेड किससे मंगवाऊँ। बच्चे स्कूल से नहीं आए हैं, स्कूल से आ जाएंगे तो उनसे ब्रेड मंगवाऊँगी, फिर उनके लिए ब्रेड बनाऊंगी। तो मैं दोपहर में सो गई थी आज, तो अभी मैं फटाफट से कैंटीन का जो सामान है उसको लगा देती हूँ। तो बच्चे भी स्कूल से आ चुके थे और यहाँ पर मैंने चाय बनाने के लिए रख दी थी। चाय में अच्छे से उबाल आ गया है तो इसके अंदर मैं डाल देती हूँ दूध। तो बस ये कच्चा दूध रखा हुआ था, आज मैंने दूध गर्म भी नहीं किया हुआ है, ऐसे के ऐसे ही रखा हुआ था। तो बस दूध डालने के बाद मैं एक बार बाहर को दिखाती हूँ। बच्चे स्कूल से आए, कपड़े वगैरह चेंज करने लग गए और बच्चों की हो रही है यहाँ पर मस्ती, आप देख सकते हैं। और ये कर रही थी ब्रेड के लिए जिद, तो मैं बेटे को कह रही थी ब्रेड लेकर आने के लिए। और अभी ये लॉलीपॉप खा रही है जो पापा जी लेकर आए थे सुबह, काफ़ी सारे लेकर आते हैं और ये इतना ज़्यादा खाती है। स्टार्टिंग से ही इसे लॉलीपॉप का पता नहीं बहुत ज़्यादा शौक है। तो अभी कूड़ा वगैरह नहीं डाल के आई हूँ, पशुओं का चल रहे हैं अंदर। देखो बच्चों ने सारा सामान इधर उधर फेंक दिया है और जो कैंटीन का सामान था उसको लगाना बाकी है, पापा जी लेकर आए थे तो ये भी इधर बाहर ही रखा हुआ था। तो यहाँ पर इनकी मस्ती चल रही थी और बस मैं इसको भेज रही हूँ ब्रेड लेकर आने के लिए। मेरी चाय में भी अच्छे से उबाल आ चुका है तो हम चाय पी लेते हैं और बच्चों का दूध बाद में बनाऊंगी, ब्रेड बनाऊंगी तब। तो ये मेरी चाय में भी उबाल आ चुका है, तो आप भी पी लीजिएगा गरम गरम चाय। इवनिंग में चाय पीना और सर्दी में चाय का मज़ा तो कुछ अलग ही होता है। तो मेरी चाय भी उबल चुकी है और फटाफट से चाय छानती हूँ, दे के आती हूँ पापा जी को बाहर, दीदी को, और मैं तीनों चाय लोग पी लेंगे। उसके बाद इनका दूध बना दूँगी इसी भगोने के अंदर, क्योंकि बच्चे होते हैं ना चाय का दूध पसंद करते हैं। आपके बच्चे भी चाय का दूध पीना पसंद करते होंगे। आजकल के बच्चे क्या है कि वाइट दूध लेने में काफ़ी ज़्यादा मतलब आनाकानी करते हैं। ख़ासतौर पर मेरा बेटा तो बिल्कुल भी नहीं पीता वाइट दूध, वो चाय का दूध ही ज़्यादा पीना पसंद करता है। चाहे आप मतलब इसी भगोने के अंदर दूध डाल दें तो वो खुश हो जाएगा, हाँ उसको चाय वाला दूध मिल गया है। तो बस यहाँ पर मेरी चाय रेडी हो चुकी है, बच्चों की ब्रेड भी आ चुकी है। तो ब्रेड तो बेटी सेक लेती है क्योंकि अभी वो बड़ी हो गई है। बच्चे ग्यारह बारह साल के हो जाते हैं, ये काम निपटा लेते हैं, वो चाय वगैरह भी अच्छे से बना लेती है। और बच्चों को ये छोटी छोटी चीज़ें सिखा देनी चाहिए। कई बार क्या होता है कि हम घर पर नहीं रहते हैं, कई बार बाहर निकल जाते हैं कुछ काम के लिए या शादी ब्याह में इतना बिजी कई बार हो जाते हैं, तो वो आराम से मतलब कोई गेस्ट वगैरह पीछे से आ जाता है तो इतनी हेल्प कर देती है। तो ऐसा ही होना चाहिए। क्या, क्या होता है कई बार बच्चे इतने बड़े बड़े हो जाते हैं, उनको चाय बनाने तक नहीं आती। तो अपने बच्चों को स्टार्टिंग से ही छोटी छोटी हैबिट सिखा दे तो आगे बच्चा मतलब परेशान नहीं होगा, कभी भी बच्चा भूखा नहीं रहेगा, आराम से कुछ भी खा सकता है, खुद बनाकर खा सकता है। अगर उसकी मम्मी कहीं चली जाए या कुछ भी हो सकता है लाइफ में, तो बच्चों को हर चीज़ हर चीज़ सिखा देनी चाहिए। और यहाँ पर मेरी बेटी भी आ चुकी थी ये, और ये अभी लॉलीपॉप को तो नीचे रख देगी, उसको दिख गई थी ब्रेड, क्योंकि बहन का बेटा लेकर आ गया था ब्रेड। तो ये ब्रेड लेने के लिए दौड़ रही है और यहाँ पर देख सकते हैं लॉलीपॉप को रखकर दौड़ गई, देख सकते हैं वो उसी के पास पहुँच गई है ब्रेड लेने के लिए। तो बस ऐसे ही होते हैं बच्चों को थोड़ा सा भी मतलब वेट नहीं रहता और काफ़ी खुश हो गई है। तो मैंने यहाँ पर चाय भी छान ली, आप देख सकते हैं। और मैं हमेशा ही कटोरी के अंदर चाय लेती हूँ। तो बस चाय वगैरह पीने के बाद चलते हैं पशुओं को हरा चारा वगैरह डालूँगी, फिर उनको पानी वगैरह पिलाऊँगी। तो यहाँ पर मैं आ गई थी पशुओं को चारा डालने के लिए, जो कि हमने ये काट कर रखा हुआ है। इसको बरसम बोलते हैं, कुछ लोग कासनी बोलते हैं, तो आप कुछ भी बोल सकते हैं। हम कासनी बोलते हैं, कई जगह पर इसे बरसम भी बोलते हैं।
तो अभी मैं ये पशुओं को डालकर आ जाती हूँ, क्योंकि उन्होंने चारा खा लिया था जो मैंने डाला था उनको सवा तीन बजे के करीबन। अभी चार बजे हुए हैं तो ये डाल देती हूँ। ये खा लेंगे, उसके बाद पानी पिलाऊँगी, फिर जाकर वो दूध देते हैं और दूध निकालने के बाद फिर उनको अंदर बाँध देते हैं। सर्दी में अंदर पशुओं को अंदर बांधते हैं। तो आप देख सकते हैं ये किस, कैसे वेट कर रहे हैं हरा चारे के लिए। और बच्चों मतलब पशुओं का दूध बढ़ता है, पशुओं को टाइम पर चारा वगैरह मिलता रहता है। तो तो बस आज के व्लॉग को यहीं पर ख़त्म करते हैं, मिलेंगे एक नेक्स्ट व्लॉग में। तो कैसा लगा मेरा ये वीडियो ज़रूर बताइएगा। तो यहाँ पर मैं कूड़ी के अंदर चली और मैंने सूट चेंज कर लिया था क्योंकि मुझे कहीं जाना था। तो बस इस व्लॉग को यहीं पर ख़त्म करते हैं और जाऊंगी कभी कहीं और कहीं। तो बस मिलेंगे एक नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए bye bye, take care, thank you.